ट्वेल्व ईयर की स्कूल एजुकेशन, और जब स्कूल एजुकेशन हमारी कंप्लीट हो जाती है उसके बाद थ्री ईयर की ग्रेजुएशन। इस तरह से फिफ्टीन इयर्स जब हम एजुकेशन ले लेते हैं उसके बाद हम सोचते हैं कि चलो अब जॉब के लिए अब हम क्या करें, तो फिर कोई जॉब रिलेटेड कोर्स भी हम कर लेते हैं। और इस कोर्स को करने के बाद फिर हम क्या करते हैं, हम अलग-अलग जगह कंपनीज में जाकर, स्कूल में जाकर जॉब ढूंढते हैं। और उसके बाद भी इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं रहती कि आपको जॉब मिले, और मिल भी जाए तो कितने टाइम तक जॉब रहेगी, इसकी भी कोई गारंटी नहीं रहती। और जब हम entrepreneurship in education की बात करते हैं तो देखिए, एक नई चीज़, एक बेहतर चीज़, एक अच्छी चीज़ क्या है कि स्कूल टाइम से ही अगर बच्चों को बताया जाए जॉब ढूँढने की जगह आप किस तरह से आप अपना खुद का काम स्टार्ट करके आप इस लायक बन सकते हैं कि आप दूसरों को जॉब दें, तो कितना अच्छा है। तो entrepreneurship in education, आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं, शिक्षा में उद्यमशीलता। तो हम, हम देखते हैं कि स्कूल में भी, अ, जो है entrepreneurship एज ए सब्जेक्ट के रूप में बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, सिखाया जा रहा है, ताकि बच्चों में स्टार्टिंग से ही इस तरह के स्किल को, इस तरह के कौशल को डेवलप किया जा सके, ताकि आगे चलकर बच्चा अपना खुद का काम स्टार्ट कर सके, अपना जो उसका टैलेंट है उसको एक राइट डायरेक्शन में उसको और आगे बढ़ा सके। तो इस वीडियो में हम इसी पॉइंट पर बात करने वाले हैं, तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। और इससे पहले की क्लास में जैसा हमने बात किया कंसेप्ट ऑफ entrepreneur के बारे में कि entrepreneur कौन होता है, and entrepreneur is consider an innovator, कि एक उद्यमी को एक नव प्रवर्तक माना जाता है। An entrepreneur is highly creative and innovative, और an entrepreneur is an individual who creates a new business, कि एक उद्यमी वह व्यक्ति होता है जो एक नया व्यवसाय बनाता है। तो पिछली क्लास में इस पर हमने बात कर ली थी। और जब हम बात करते हैं entrepreneurship के बारे में, उद्यमशीलता के बारे में, it is the process of starting and growing a company. यह कंपनी को शुरू करने और विकसित करने की एक प्रक्रिया है। Its purpose is to bring और improve something new in the market, की इसका उद्देश्य क्या है, बाजार में कुछ नया लाना या सुधार करना, कुछ नया लाना। जैसे मैंने आपको पहले भी एग्जांपल दिया कि, अ, जैसे हमने देखा कि पहले हम शॉपिंग के लिए मार्केट में जाते थे, लेकिन मार्केट घर में आ गया, मतलब अमेज़न है, फ्लिपकार्ट है, मिंत्रा है, तो इस तरह से अलग-अलग हम देखते हैं ऑनलाइन मार-, मार्केटिंग की स्टार्टिंग हुई। इसी तरह से हम, अ, टैक्सीज की बात करते हैं, पहले आपको बाहर जाना पड़ता था, मोबाइल से ही आप टैक्सी बुक कर लेते हैं। तो एक क्या था कि एक कुछ नया हुआ। और दूसरी चीज़ इसमें कही गई कि इम्प्रूव समथिंग, किसी चीज़ में सुधार करना। जैसे पहले हम देखते हैं कीपैड वाले फ़ोन यूज करते थे, बाद में स्मार्टफोन आ गए।
तो इस तरह से जो पहले से चली आ रही चीज़ थी उसको और बेहतर तरीके से उसमें और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ। तो its purpose is to bring और improve something new in the market, कि बाजार में कुछ नया लाना या जो चीज़ें चली आ रही हैं उसमें बेहतर तरीके से सुधार करना। It is the ability and readiness to develop, organize and run a business enterprise की यह एक व्यावसायिक उद्यम को विकसित करने, व्यवस्थित करने और चलाने की क्षमता और तत्परता है। तो यहाँ पर आपको ये भी पता चल गया कि entrepreneur क्या है और entrepreneurship क्या है। अब हम बात करते हैं entrepreneurship in education, शिक्षा में उद्यमशीलता। तो हम देखते हैं कि स्कूल में जो entrepreneurship है एक सब्जेक्ट के रूप में अब पढ़ाया जा रहा है। तो इसका क्या फ़ायदा है, इसके क्या मायने हैं? This means inclusion of entrepreneurship in education. तो इससे अभिप्राय क्या है? शिक्षा में उद्यमशीलता के समावेशन से है। It focuses on building entrepreneurial skill in student की यह विद्यार्थियों में स्टार्टिंग से ही उद्यमशीलता कौशल के निर्माण पर आ, मतलब केंद्रित है। इसका मतलब क्या है कि बच्चों में स्टार्टिंग से ही इस तरह के कौशल को डेवलप किया जाए, इस तरह के स्किल को डेवलप किया जाए, ताकि बच्चे का अंदर का जो टैलेंट है, जो कुछ नया करना चाहता है उसको करे, अपना खुद का काम स्टार्ट कर सके। और जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि जॉब ढूँढने की बजाय खुद को इस काबिल बनाए कि वो दूसरों को जॉब दे सके अपना खुद का काम स्टार्ट करके। With this, student from school level get the necessary knowledge and skill to start and grow their own business. इससे विद्यालय स्तर से ही विद्यार्थियों को अपना व्यवसाय शुरू करने और बढ़ाने हेतु आवश्यक ज्ञान और कौशल की जानकारी प्राप्त होती है। तो इसलिए जो entrepreneurship है इसको एजुकेशन में लाया गया, इसका शिक्षा में समावेशन किया गया और इसको एक सब्जेक्ट के रूप में विद्यालय में पढ़ाया जा रहा है ताकि बच्चों को इस काबिल बनाया जा सके कि उनके अंदर की जो टैलेंट है, जो स्किल है उसको डेवलप किया जा सके और बच्चा जो कुछ नया करना चाहता है, कुछ इनोवेटिव करना चाहता है तो वो करके अपना खुद का काम स्टार्ट करे, नए प्रोडक्ट लाए और देश की अपने खुद के डेवलपमेंट में, अपने सोसाइटी के डेवलपमेंट में, देश के डेवलपमेंट में, लोगों के जीवन को और बेहतर बनाने में अपना योगदान दे सके। It focuses on an environment in school that helps students develop a wide range of valuable skill and competencies की यह विद्यालय में एक ऐसे माहौल पर ध्यान केंद्रित करता है जो विद्यार्थियों को मूल्यवान कौशल और दक्षताओं की एक विस्तृत श्रृंखला विकसित करने में मदद करता है। इसके द्वारा विद्यार्थियों की बहुमुखी प्रतिभा और समग्र व्यक्तित्व का विकास किया जा सकता है। तो देखिए, इस सब्जेक्ट के थ्रू entrepreneurship in education अब इसको शिक्षा में लाया जा रहा है तो एक जो बहुत बड़ी जो हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें चली आ रही हैं कि पढ़ाई करके हमें जॉब करनी है, पढ़ाई करके जॉब करनी है, तो ये चीज़ तोड़ना, अब पढ़ाई करके जॉब नहीं करनी, पढ़ाई करके अब जॉब देनी है, खुद को इस काबिल बनाना है, हम कुछ जो नया करना चाहते हैं वो करना है और आगे चलकर अपना खुद का काम स्टार्ट करना है।
अब इसके अगर बेनिफिट्स की बात करें, these are valuable in both their personal and professional lives की यह बच्चों के व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन दोनों में मूल्यवान है। It teaches them how to think creatively and critically, कि यह उन्हें रचनात्मक और आलोचनात्मक ढंग से सोचना सिखाता है, ताकि बच्चा अपने आसपास सोसाइटी में देखे लोगों की क्या-क्या प्रॉब्लम है उसके बारे में देखे और उन प्रॉब्लम्स को देखकर, क्योंकि हर प्रॉब्लम एक नई अपॉर्चुनिटी लाती है और उन प्रॉब्लम्स को देखकर ही आ, देखे कि लोगों को क्या ज़रूरत है, उसके हिसाब से कुछ नया चीज़ स्टार्ट कर सके, कुछ नया प्रोडक्ट स्टार्ट करे। It teaches them how to recognize and solve problem, कि यह उन्हें समस्याओं को पहचानने और हल करने का तरीका सिखाता है। It also helps student develop a growth mindset, कि यह विद्यार्थियों को विकास की मानसिकता विकसित करने में भी मदद करता है। It teaches that how, uh, sorry, it teaches that through hard work, efforts and good education one can be successful, कि यह सिखाता है कि मेहनत, प्रयास और अच्छी शिक्षा द्वारा सफल हो सकते हैं। आप किसी भी सक्सेसफुल entrepreneur के बारे में आप पढ़ो तो उनकी लाइफ में था, उन्होंने हार्ड वर्क किया, एफर्ट लगाया और उनकी जो अच्छी एजुकेशन थी, ठीक है, उन्होंने उनको डायरेक्शन दी, तभी वो आज सफल या सक्सेसफुल हुए हैं। It focuses on building entrepreneurial skill in student, की यह विद्यार्थियों में उद्यमशीलता कौशल के निर्माण पर ध्यान केंद्रित करती है। It provide student with the knowledge and skill needed to start grow their own business, की इससे विद्यार्थियों को अपना व्यवसाय शुरू करने और बढ़ाने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल प्राप्त होता है। इसके अलावा it help student to succeed in career and industries, की यह विद्यार्थियों को करियर और उद्योगों में सफल होने में मदद करता है। This allow student to take more risk in life, इससे विद्यार्थी जीवन में अधिक अधिक जोखिम उठा सकते हैं, क्योंकि उनको पता है कि आगे बढ़ना है तो रिस्क तो लेना होगा, कोई काम स्टार्ट करना है तो रिस्क तो लेना होगा। It develop the ability of student to become effective leaders, की साथ ही साथ यह विद्यार्थियों में प्रभावी नेता बनने की योग्यता का विकास करता है, क्योंकि आगे चलकर जब आप अपना काम स्टार्ट करेंगे आपको और लोग चाहिए, तो जब आप एम्प्लॉयज़ को रखेंगे तो अब आप अगर एक अच्छे लीडर बनेंगे तभी तो आप अपने काम को और आगे बढ़ा सकते हैं, लोगों को एक साथ लेकर चल सकते हैं। और it makes student responsible citizen के विद्यार्थियों को एक जिम्मेदार नागरिक भी बनाता है, क्योंकि देखिए जिम्मेदार होना भी बहुत ज़रूरी है ताकि आप अपने काम को अच्छे से, मेहनत से, ईमानदारी से और लगन से कर सके। तो इसके बेनिफिट्स हैं। तो इस वीडियो में हमने बात की entrepreneurship के बारे में, entrepreneurship in education की इसका क्या लाभ है, इसके क्या फ़ायदे हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।